जब हनमान तलाल जी माराज उस जोपनी के निकट जाते हैं उस जोपनी के निकट जाने के बाद उस जोपनी के निकट जाने के बाद विभीशन जी माराज से उनकी मिर्दता होती है, मुलाकात होती है तो विभीशन जी माराज कहते हैं कि हे हनमान जी इस लंका के राज में रहते हम पर भगवान का भजन करते हैं इस निशाचर के राज में रहकर भी भगवान का परमात्मा का भजन करते हैं और हनमान जी माराज क्या आपके रगवेंदर सरकार मुझे पर गिर्पा करेंगे मुझे इस अनात को सनात करेंगे तो हन्मान जी माराज कहते हैं कि हे भाई वेहिशन जी जब मुझे ऐसे अधम नीच जाती जब बंदर पर भगवान किरपा कर दिये तो आप पर अवश्य करेंगे दिन रात आप उनका भजन करते हैं गुनगान करते हैं तो आप पर क्यों नहीं करेंगे इसे लिए देखिए संतों ने वराव संदर वर्नन किया क्या वर्नन किया है कीनात राकली अपनी सरन्या में कीनात राकली ही अपनी सरन्या में कीनात राकली ही अपनी सरन्या में कीमनवा लागलबाते प्रभू के भजन्या कीनात राकली ही अपनी सरन्या में कीनात राकली ही अपनी सरन्या में कीमनवा लागलबाते प्रभू के भजन्या में यहे। लागलबाते प्रभू के भजन्या में आप आते हैं मकल मोरति मारूत नांदन सकल अमांकल मोल निकांदन हितात कब हो बोही जानी अनाथा कदी हमके मार बात भोलना आते हैं मार बात भोलनादन अमोहिवाओ भरस हनुवन्ता दिन्हरी कृपा मिलें झाल